नमस्कार प्यारे साथियों, देखिए इस वीडियो में हम प्री बीएड एग्जाम के दृष्टिकोण से जीके के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न जो पिछले एग्जाम में पूछे गए हैं, पीटीटी एग्जाम 2011 के एग्जाम में ये प्रश्न पूछे गए हैं, ये हम देखेंगे। और देखिए एक तरह से आपके पीटीटी एग्जाम का ये Model Paper है, क्योंकि बिल्कुल इसी टाइप के प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले हैं। क्योंकि देखिए जीके का सिलेबस काफ़ी बड़ा है, किस टॉपिक से कौन सा प्रश्न आ जाए इसका कोई आइडिया नहीं लगा सकता। तो पिछले एग्जामों में जो प्रश्न पूछे गए हैं वो पैटर्न अगर हम पकड़ लें तो अच्छे खासे क्वेश्चन हम सही कर सकते हैं। तो देखिए आपको वीडियो अंत तक देखना है और हर एक क्वेश्चन का आंसर आपको कमेंट करते हुए चलना है और अंत में आपको कमेंट करके बताना है कि 50 में से आपको कितने क्वेश्चन एकदम करेक्ट आ रहे थे। तो देखिए अगर पहले प्रश्न शुरुआत करें तो क्या कह रहा है अपने पहला प्रश्न, भारत की जनसंख्या, भारत की जनसंख्या बहुप्रजाति यानी कि अनेक प्रजाति रहती है अपने भारत में। तो भारत की जनसंख्या बहुप्रजाति है, यहाँ की सबसे प्राचीन जनजाति किसे माना जाता है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? निग्रेटो। निग्रेटो को अपने भारत की सबसे प्राचीन जनजाति माना जाता है। तो ऑप्शन वन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन वन इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हिंदुस्तान हमारा के रचनाकार कौन है? काफी बार एग्जाम में पूछा गया है कि सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा के रचनाकार कौन है। कमेंट करके आप बताइए जल्दी से, क्या हो जाएगा इसका आंसर? इकबाल हो जाएगा, ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए इसके साथ दूसरी बातें भी आप ध्यान रखिए, वहाँ से भी आप काफ़ी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं, जैसे वंदे मातरम, वंदे मातरम आप सभी को बताया अपने राष्ट्रीय गीत है, तो वंदे मातरम के रचयिता कौन है अपने? सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारे के रचयिता अपने इकबाल हो गए। और राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम के रचयिता कौन है अपने? वंदे मातरम के बंकिम चंद्र चटर्जी, बंकिम चंद्र चटर्जी ये अपने राष्ट्रीय गीत के रचयिता हैं। और राष्ट्रीय गान अगर पूछ ले, राष्ट्रीय गान, तो इसके रचयिता कौन है अपने? जन गण मन के रचयिता कौन है? रविंद्रनाथ टैगोर, रविंद्रनाथ टैगोर राष्ट्रीय गान के रचयिता हैं। तो ये तीनों बातों आप बातों को आपको ध्यान में रखना है। इसका ऑप्शन दो हो जाएगा करेक्ट आंसर। यहाँ से बार बार प्रश्न पूछे जाते हैं। अगला प्रश्न है, देखिए साइंस से भी आपके तीन से चार प्रश्न पूछे जाएंगे। तो देखिए इसमें क्या कह रहा है अपने प्रश्न, अस्थियों का निर्माण, नवीनीकरण और मरम्मत को इस नाम से जाना जाता है। क्या कहते हैं अपने अस्थियों का निर्माण, नवीनीकरण और मरम्मत को? तो ओसिफिकेशन के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ओसिफिकेशन। क्वेश्चन चार है, इसका निर्णय कौन करता है कि कोई विधेयक वित्त विधेयक है या फिर नहीं? तो देखिए इसका निर्णय कौन करता है कि कोई विधेयक आया है वो वित्त विधेयक है या नहीं? तो देखिए केंद्र सरकार की अगर बात करें, केंद्र की बात करें तो केंद्र में क्या है अपने लोकसभा का जो अध्यक्ष होता है, लोकसभा के स्पीकर, वो इस बात का निर्णय करते हैं कि कोई विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं। और राज्य सरकार की अगर बात करें तो अपने विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं, जो वर्तमान में विधानसभा के अध्यक्ष कौन है अपने सीपी जोशी, सीपी जोशी अपने वर्तमान में विधानसभा के अध्यक्ष है राजस्थान के। तो ये इस बात का निर्णय करते हैं कि ये विधेयक वित्त विधेयक है या नहीं। और लोकसभा के वर्तमान स्पीकर कौन है अपने अपने कोटा के जो सांसद हैं ओम बिरला, ये लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष हैं। तो ये इस बात का निर्णय करते हैं कि ये वित्त विधेयक है या नहीं। तो आप ध्यान रखें, केंद्र में तो अपने लोकसभा हो जाएगा, लोकसभा के अध्यक्ष, और राज्य में अपने हो जाएगा विधानसभा के अध्यक्ष या स्पीकर। तो ऑप्शन वन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन पाँच है, अरावली पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित नदी प्रणाली से द्विविभाजित होती है। ऐसी कौन सी दो नदियां हैं जिससे अपने अरावली पर्वत श्रृंखला द्विविभाजित होती है? तो देखिए आप सभी को बताएं, अपने राजस्थान के बीच में से अरावली पर्वतमाला ऐसे हैं। तो देखिए इस तरह अगर बात करें तो अजमेर, अजमेर है, अजमेर के नाग पहाड़ से अगर बात करें तो नाग पहाड़ से एक नदी निकलती है। कौन सी नदी अपने? लूणी नदी निकलती है। और लूणी नदी के बारे में आपने पढ़ा होगा कि लूणी नदी अपने बालोतरा बाड़मेर तक तो इसमें मीठा जल बहता है, मीठा जल, लेकिन बालोतरा बाड़मेर के बाद ये क्या हो जाती है अपने खारा जल आ, इसमें हो जाता है। तो आधी खारी और आधी न, आ, मीठी नदी के नाम से जानी जाती है अपने लूणी नदी। तो ये तो अपने नागपहाड़ अजमेर से निकलती है और ये अपने पश्चिम में बहती है। और अपने कुंभलगढ़ के पास अपने खमनोर की पहाड़ियों से एक नदी निकलती है, खमनोर राजसमंद से, जिसका नाम क्या है अपने बनास नदी। तो बनास नदी अपने खमनोर राजसमंद से निकलती है। तो अपने ये द्विविभाजित कौन सी नदियाँ कर रही है अपने लूणी और बनास नदी। तो ऑप्शन चार हो जाएगा इसका एकदम करेक्ट आंसर, ऑप्शन चार इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न क्वेश्चन छः, उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व राजस्थान की प्रत्येक रियासत में संवैधानिक सुधार कर उत्तरदायी सरकार बनाने की दिशा में कुछ कदम उठाए गए थे, सिवाय एक रियासत को छोड़कर, उसका नाम क्या है? तो देखिए उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व प्रत्येक रियासत में प्रजामंडल आंदोलन चले थे। किसके कारण? उत्तरदायी सरकार बनाने के लिए प्रजामंडल आंदोलन चले थे। प्रजामंडल आंदोलन का उद्देश्य क्या था कि उत्तरदायी सरकार बने, यानी कि जो अपने शासन है उसमें आम लोगों की भी भागीदारी हो। तो देखिए प्रत्येक रियासत ने कुछ न कुछ थोड़े बहुत कदम उठाए थे उत्तरदायी सरकार बनाने के लिए, लेकिन जैसलमेर एक ऐसी रियासत थी जहाँ पर कोई कदम नहीं उठाए थे उत्तरदायी सरकार बनाने की दिशा में। तो ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और देखिए जैसलमेर के बारे में आपने पढ़ा होगा, जैसलमेर प्रजामंडल से संबंधित एक नेता है सागरमल गोपा। सागरमल गोपा ये महान क्रांतिकारी हुए हैं। इनके बारे में काफ़ी सारे प्रश्न पूछे जाते हैं कि ऐसे कौन से क्रांतिकारी थे जिनको जेल में जिंदा जला दिया गया था। तो देखिए जैसलमेर की जे, जेल में अपने थानेदार गुमान सिंह के द्वारा अपने इन पर केरोसिन छिड़क कर इनको जिंदा जला गया जला दिया गया था। तो अपने जैसलमेर से संबंधित है ये सागरमल गोपा। और इनकी पुस्तकें हैं, इनके बारे में भी प्रश्न पूछा जाता है कि आज़ादी के दीवाने और रघुनाथ सिंह का मुकदमा, ये दो फेमस पुस्तकें हैं। ये किनकी है? अपने सागरमल गोपा की पुस्तकें हैं, आज़ादी के दीवाने और रघुनाथ सिंह का मुकदमा। तो ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर।
अगला प्रश्न है, कोटा का प्रसिद्ध दुर्ग किस नदी के तट पर स्थित है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए कोटा का प्रसिद्ध दुर्ग अपने चंबल नदी के तट पर है। ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, चंबल नदी के तट पर। और देखिए एक और अपने दुर्ग पढ़ते हैं अपने गागरोन दुर्ग, वो भी एक जल दुर्ग है गागरोन दुर्ग। तो देखिए गागरोन दुर्ग अपने कहाँ स्थित है? ये अपने झालावाड़ में स्थित है। और गागरोन दुर्ग अपने काली सिंध, काली सिंध और आहू नदी, काली सिंध व आहू नदी के तट पर स्थित है गागरोन दुर्ग। ये भी बात आप ध्यान रखें। और ये अपने कोटा का दुर्ग कहाँ है? अपने चंबल नदी के तट पर। ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, आठवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? क्या हो जाएगा इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। देखिए प्री बीएड एग्जाम में हमेशा एक पंचवर्षीय योजना के बारे में प्रश्न पूछा जाता है, तो ये आपको विशेष तौर पर पढ़ के जाना है। तो देखिए आठवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि अगर पूछी जाए तो उन्नीस सौ बानवे से सत्तानवे तक थी। ऑप्शन चार हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे। और देखिए पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई अपने? उन्नीस सौ इक्यावन। पहली पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। और कुल कितनी पंचवर्षीय योजना अब तक आ चुकी है? तो बारह पंचवर्षीय योजना आ चुकी है, बारह। और बारहवीं पंचवर्षीय योजना की अवधि क्या थी? दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक। तो ये आप ध्यान रखें। और आठवीं पंचवर्षीय योजना क्या हो जाएगी अपने? उन्नीस सौ बानवे से उन्नीस सौ सत्तानवे। अगला प्रश्न है, लोक संगीत की वह जनजाति जो मुख्यतः नागौर और जोधपुर जिलों में पाई जाती है, क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए नागौर और जोधपुर जिलों में निवास करने वाली लोक संगीत की ऐसी कौन सी जनजाति है? क्या हो जाएगा इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए फटाफट से। तो देखिए मीरासी जनजाति ये अपने लोक संगीत से संबंधित है, जो मुख्य रूप से नागौर और जोधपुर जिले में पाई जाती है। ऑप्शन वन है इसका करेक्ट आंसर। अगला और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बार एग्जाम में रिपीट हो चुका है ये प्रश्न। देश के चौदह बड़े व्यावसायिक बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो देखिए देश के चौदह बड़े जो व्यावसायिक बैंक थे इनका एक साथ राष्ट्रीयकरण किया गया था। कब किया गया था? क्या हो जाएगा इसका आंसर? उन्नीस सौ उनसत्तर में इनका राष्ट्रीयकरण किया गया था। लेकिन डेट भी अगर पूछी जाए तो 19 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। तो ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, 19 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर के दिन चौदह बड़े बैंकों का राष्ट्रीयकरण एक साथ किया गया था। ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन ग्यारह, संयुक्त राष्ट्र की महासभा द्वारा मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को कब अंगीकार किया गया था? तो देखिए सबसे पहले तो आपको ध्यान होना चाहिए कि संयुक्त राष्ट्र संघ, संयुक्त राष्ट्र संघ इसकी स्थापना कब हुई थी? संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना अगर पूछी जाए तो 24 अक्टूबर 1945 के दिन इसकी स्थापना हुई थी संयुक्त राष्ट्र संघ की। और संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना के द्वारा इसकी महासभा के द्वारा मानव अधिकारों की सार्वभौमिक घोषणा को अंगीकार किया गया था। और ये कब किया गया था? तो 10 दिसंबर 1948 के दिन ये अंगीकार किया गया था। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर अपने ऑप्शन दो हो जाएगा। संयुक्त राष्ट्र संघ की अगर स्थापना पूछी जाए तो अपने 1945 में हुई, 24 अक्टूबर 1945 के दिन। और ये अंगीकार कब किया गया था मानव अधिकारों के लिए? तो 10 दिसंबर 1948 हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान का वह लोक देवता जिसका संबंध गागरोन से था, ऐसे कौन से लोक देवता है? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? आप फटाफट से कमेंट करते हुए चलिए बता दीजिए आज इसका आंसर। तो देखिए ऐसे कौन से लोक देवता है जो गागरोन से संबंधित है? गागरोन हमने अभी बात की है, गागरोन दुर्ग अपने कहा है झालावाड़ जिले में काली सिंध और आहू नदियों के संगम पर स्थित है। तो देखिए संत पीपा हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। गागरोन के खींची वंश से संबंधित है अपने। गागरोन के शासक कौन थे अपने? संत पीपा थे गागरोन के शासक। और देखिए संत पीपा अगर पूछी जाए, जिस प्रकार हमने काफ़ी बार पढ़ा है कि रेबारी जाति के आराध्य देव कौन है अपने? पाबूजी। उसी प्रकार अपने संत पीपा दर्जी समुदाय के आराध्य देव हैं, दर्जी जाति के आराध्य देव हैं संत पीपा। और संत पीपा इनके अगर गुरु का नाम अगर पूछ ले तो रामानंद, रामानंद इनके गुरु का नाम था। तो ऑप्शन वन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। इतनी सारी बातें आपके एक एक प्रश्न में कवर हो रही हैं, तो आपको वीडियो लाइक ज़रूर करना है और अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर करना है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन तेरह, भारत में हरित क्रांति के जनक कौन है? तो देखिए भारत की बात कर रहे हैं यहाँ पर, भारत की, तो भारत में हरित क्रांति के जनक क्या हो जाएगा अपने? एम एस स्वामीनाथन अपने भारत में हरित क्रांति के जनक हैं। और देखिए विश्व के संदर्भ में अगर बात करें तो विश्व में हरित क्रांति के जनक किसे माना जाता है अपने? नॉर्मन, नॉर्मन बोरलोन, नॉर्मन बोरलोन अपने विश्व में हरित क्रांति के जनक है और भारत में एम एस स्वामीनाथन है। क्वेश्चन चौदह है, भारत में योजना आयोग राज्यों व राष्ट्र में गरीबी का अनुमान लगाने के लिए किसके सूत्र का प्रयोग करता है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए योजना आयोग के द्वारा गरीबी का अनुमान लगाया जाता है, लेकिन किस सूत्र पर आधार आ, किस सूत्र को आधार बनाकर ये इसका अनुमान लगाता है? तो डीटी लाकड़ा वाला, डीटी लाकड़ा वाले के सूत्र को आधार बनाकर ये गरीबी का अनुमान लगाता है। कौन? योजना आयोग। देखिए अभी योजना आयोग का नाम क्या कर दिया गया है, आप कमेंट करके फटाफट से बता दीजिए इसका आंसर। अगला प्रश्न है, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? क्वेश्चन पंद्रह क्या कह रहा है अपने, कौन से भारतीय राज्य की अधिकतम सीमा म्यांमार से स्पर्श करती है? तो देखिए म्यांमार से अपने भारत के चार राज्य सीमा बनाते हैं। कितने? चार राज्य। और सबसे अधिक सीमा अपने किसकी है? अरुणाचल प्रदेश की सबसे अधिक सीमा म्यांमार से बनती है। और सबसे कम सीमा किसकी है अपने? नागालैंड की। तो आप ऑप्शन दो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखिए ओवरऑल अगर देखें म्यांमार से तो अपने सबसे अधिक सीमा किसकी है? अरुणाचल प्रदेश की है। लेकिन भारत ऐसा कौन सा देश है जिसके साथ सबसे ज़्यादा सीमा साझा करता है? भारत किस देश के साथ सबसे ज़्यादा सीमा बनाता है अपने? बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ सबसे अधिक सीमा बनती है अपने भारत की। कितनी? चार हज़ार छियानवे किलोमीटर अपने बांग्लादेश के साथ सीमा बनाता है भारत। तो ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा? अपने अरुणाचल प्रदेश हो जाएगा एकदम करेक्ट आंसर। क्वेश्चन सोलह है, अरब अरब सागर में स्थित भारतीय द्वीपों की सर्वाधिक महत्वपूर्ण विशेषता क्या है? तो देखिए अरब सागर में जो द्वीप स्थित है इन भारतीय द्वीपों की सबसे अधिक विशेषता क्या है? विशिष्टता या विशेषता। तो देखिए वे सभी प्रवाल उद्गम के हैं। ये सभी क्या है? अपने प्रवाल उद्गम के हैं। ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ये प्रवाल उद्गम के द्वीप हैं सभी।
अगला प्रश्न है, राज्यसभा का गठन संविधान के किस अनुच्छेद के तहत किया जा किया गया है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए राज्यसभा का गठन अगर पूछा जाए तो अनुच्छेद 80 के तहत ये किया गया है गठन। राज्यसभा का गठन अनुच्छेद 80 के तहत किया गया है। ऑप्शन एक हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला और काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी बार एग्जाम में पूछा गया है ये। तो देखिए संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? क्या हो जाएगा इसका आंसर? देखिए अस्थायी अध्यक्ष और अस्थायी अध्यक्ष से दो तरह के प्रश्न बनते हैं यहाँ पर। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर आप कमेंट करके बता दीजिए बल्कि फटाफट। अस्थायी अध्यक्ष का अगर पूछा जाए तो सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। देखिए ये किस आधार पर अध्यक्ष बनाए गए थे? संसद में इनकी सबसे ज़्यादा उम्र थी, उम्र के लिहाज से ये सबसे बड़े होने के कारण इनको अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया था, यानी कि प्रोटेम स्पीकर बनाया गया था। और देखिए डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद इनको अस्थायी अध्यक्ष बनाया गया बाद में। तो अस्थायी अध्यक्ष अगर पूछ ले तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है और अस्थायी अध्यक्ष पूछ ले तो सच्चिदानंद सिन्हा है। अगला प्रश्न है, भारत में प्रथम रेल लाइन निम्नलिखित में से किसने बिछवाई थी? क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए भारत में सबसे पहले रेल लाइन बिछाने का श्रेय किसको जाता है? भारत में रेलवे का जनक लॉर्ड डलहौजी को जाता है, लॉर्ड डलहौजी। लेकिन यहाँ पर डलहौजी को ऑप्शन में नहीं दे रखा है। तो देखिए ये इंजीनियर कौन थे अपने? जॉर्ज क्लार्क। जॉर्ज क्लार्क एक अपने अंग्रेजी चीफ इंजीनियर थे। इनके द्वारा अपने इनकी देखरेख में भारत में रेल लाइन बिछाई गई थी। तो ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और भारत में रेलवे के जनक अगर पूछा जाए तो लॉर्ड डलहौजी है ये। अगला प्रश्न है, गायत्री मंत्र। देखिए गायत्री मंत्र सबसे पहले आप ध्यान रखिए ये अपने देवी सावित्री को संबोधित है। ये भी प्रश्न पूछा गया है कि गायत्री मंत्र किसको संबोधित है, संबोधित है अपने देवी सावित्री को। तो ये किस पुस्तक में इसका उल्लेख मिलता है? तो गायत्री मंत्र अपने ये ऋग्वेद में इसका उल्लेख मिलता है। देखिए चार वेद अपने है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद। इसमें सबसे पुराना वेद कौन सा है अपने? ऋग्वेद है। ये भी प्रश्न काफी बार पूछा जा चुका है। तो गायत्री मंत्र का उल्लेख अपने ऋग्वेद में मिलता है। और देखिए हमने भारत का इतिहास का जो अपने महत्वपूर्ण मैराथन वीडियो देखा था, 500 से ज़्यादा अपने प्रश्न देखे थे। तो भारतीय इतिहास के जितने भी टॉपिक थे हम सारे उसमें हमने उसमें कवर कर लिए थे। तो वो भी जाकर आप देख सकते हैं, उसका लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ पर जाकर आप देख सकते हैं। अपने लक्ष्य बुक का पूरा सार संग्रह मैंने करा रखा है, उसमें भी यह प्रश्न हमने देखा था। तो गायत्री मंत्र का उल्लेख अपने ऋग्वेद में है। अगला प्रश्न है, सूफी सिलसिला यानी कि संप्रदाय मूलतः किससे संबंधित है? तो देखिए सूफी सिलसिला अपने इस्लाम धर्म से संबंधित है। किससे? अपने इस्लाम धर्म से। तो ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, इस्लाम धर्म से। अगला प्रश्न है, कायदे आजम किसे कहा जाता है? कायदे आजम, तो देखिए कायदे आजम किसका उपनाम है? क्या हो जाएगा इसका आंसर?
तो देखिए मोहम्मद अली जिन्ना, मोहम्मद अली जिन्ना का अपने उपनाम क्या है? कायदे आजम। देखिए जिस प्रकार भारत की करेंसी यानी कि भारत के जो नोट होते हैं उस पर गांधी जी का फोटो लगा हुआ होता है, गांधी जी का, उसी प्रकार अगर बात करें पाकिस्तान, पाकिस्तान की करेंसी पर अपने पाकिस्तान के नोटों पर किसका फोटो लगा होता है? अपने मोहम्मद अली जिन्ना का फोटो लगता है पाकिस्तान की करेंसी पर। तो आप ध्यान रखें मोहम्मद अली जिन्ना को अपने कायदे आजम कहा जाता है। अगला प्रश्न है, जहांगीर के काल में एक विशेष प्रकार की चित्रण शैली का विकास हुआ था, वह कौन सी शैली है? तो देखिए जहांगीर के काल में अपने छवि चित्रकला शैली का विकास हुआ है, छवि चित्रकला शैली का। तो ऑप्शन दो है इसका करेक्ट आंसर। और इस प्रकार भी पूछा जा सकता है कि छवि चित्रकाल चित्रकारी का विकास अपने किस मुगल शासक के काल में हुआ था? तो जहांगीर के काल में हुआ था, ये आप ध्यान रखें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किससे सेबी संबंधित है? तो देखिए सेबी का संबंध किससे है अपने? सेबी का संबंध ये भी काफी बार प्रश्न पूछा गया है अपने शेयर बाजार से संबंधित है अपने सेबी। किससे संबंधित है? अपने शेयर बाजार से। क्वेश्चन पच्चीस है, डब्ल्यूटीओ का पूर्ववर्ती नाम क्या था? देखिए डब्ल्यूटीओ इसका पहले नाम क्या था अपने? डब्ल्यूटीओ का मतलब क्या होता है? विश्व व्यापार संगठन, ये इसका मतलब होता है। देखिए एक आंसर आपको कमेंट करके बताना है, डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, ये आप सभी को कमेंट करके बताना है। और विश्व व्यापार संगठन इसका पहले नाम क्या था अपने? गेट था, गेट। इसका पहले नाम क्या था अपने? गेट, जी ए डबल टी, ये इसका पूरा आ, पुराना नाम है इसका। तो डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है, आपको ये कमेंट करके बताना है, ये काफ़ी बार पूछा जा चुका है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन छब्बीस, कृषि का सबसे आदिम स्वरूप क्या कहलाता है? तो देखिए आदिम स्वरूप का मतलब क्या होता है, सबसे प्राचीन स्वरूप क्या कहलाता है आदिम? तो देखिए स्थानांतरित कृषि हो जाएगा इसका करेक्ट करेक्ट आंसर। स्थानांतरित कृषि जिसको जूमिंग कृषि, वालरा कृषि, चीमाता कृषि आदि नामों से जाना जाता है। तो आप ध्यान रखें स्थानांतरित कृषि यानी कि जंगलों को जलाकर या फिर पेड़ पौधों को काट कर ये खेती की जाती है, अस्थायी खेती कह सकते हैं इसको, तो ये स्थानांतरित कृषि कहलाती है। अगला प्रश्न है क्वेश्चन सत्ताईस, भारत का वह प्रथम राज्य जिसने सिंचाई साधनों के प्रबंध में किसानों को भी भागीदार बनाया था, ये कौन सा राज्य है अपने? आंध्र प्रदेश राज्य हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। आंध्र प्रदेश एक ऐसा राज्य है जिसने सिंचाई साधनों के प्रबंधन में किसानों को भी भागीदार बनाया था, ऑप्शन दो। अगला प्रश्न है, भारत की समस्त बाघ परियोजनाओं में से सबसे सघन बाघ क्षेत्र कौन सा है? तो देखिए सभी बाघ परियोजनाओं में अगर बात करें तो सबसे सघन बाघ क्षेत्र जहाँ सबसे अधिक बाघ निवास करते हैं तो अपने मानस बाघ परियोजना हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और अगर पूछा जाए मानस बाघ परियोजना अपने किस राज्य से संबंधित है अपने, तो असम राज्य से संबंधित है, ये आप ध्यान रखें, ये भी काफ़ी बार पूछा गया प्रश्न है।
क्वेश्चन उनतीस है, ट्वेंटी नाइन, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो देखिए स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल अगर पूछा जाए तो कौन थे अपने? लॉर्ड माउंटबेटन, ऑप्शन दो, लॉर्ड माउंटबेटन स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल थे। और देखिए ऐसा अगर प्रश्न आ जाए कि स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे, तो सी राजगोपालाचारी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और प्रथम गवर्नर जनरल अगर पूछ ले स्वतंत्र भारत के तो लॉर्ड माउंटबेटन थे। और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे अपने? सी राजगोपालाचारी, यानी कि भारत से संबंधित व्यक्ति जो गवर्नर जनरल कौन थे स्वतंत्र भारत के, ये सी राजगोपालाचारी थे। और इसका आंसर क्या हो जाएगा अपने ऑप्शन दो। अगला प्रश्न है, तैमूर लंग ने अपनी आत्मकथा तुजुक ए तैमूरी में किस किले को पूरे हिंदुस्तान का एक मजबूत और सुरक्षित किला बताया है? तो देखिए तैमूर लंग की आत्मकथा कौन सी, कौन आत्मकथा कौन सी अपने? तुजुक ए तैमूरी। और इसमें भटनेर के किले को पूरे विश्व का या फिर हिंदुस्तान का सबसे मजबूत किला बताया है भटनेर का किला। और अपने राजस्थान में किस जिले में आप किस जिले में? हनुमानगढ़ जिले में भटनेर का किला स्थित है। तो आप ध्यान रखिए। और देखिए सबसे अधिक विदेशी आक्रमण भी अपने अगर पूछा जाए तो किस किले पर हुए अपने? भटनेर के किले पर हुए। सबसे अधिक विदेशी आक्रमण अपने झेलने वाला किला कौन सा है? अपने भटनेर का किला है। अगला प्रश्न है, कौन सी ग्रंथि शरीर का ताप स्थापी मानी जाती है? देखिए साइंस के भी तीन से चार प्रश्न पूछे जाते हैं। पचास प्रश्न जो जीके के होते हैं उसमें दस से पंद्रह प्रश्न तो अपने राजस्थान जीके के होते हैं, इसमें चार से पाँच प्रश्न अपने साइंस के होते हैं और बाकी अपने इंडिया जीके के होते हैं। और दो से तीन प्रश्न इसमें क्या होते हैं, वर्ल्ड जीके के भी होते हैं, विभिन्न जो संगठन हो गए, विभिन्न जो जिले हो गए इनके। तो देखिए कौन सी ग्रंथि ताप नियंत्रण का काम करती है अपने? तो अधस अधश्चेतक, ये अपने हिंदी में नाम है, हाइपोथैलेमस अपने इसके इंग्लिश नाम है। तो देखिए हाइपोथैलेमस हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। ताप नियंत्रण का काम अपने हाइपोथैलेमस ग्रंथि का होता है। ऑप्शन दो करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन बत्तीस है, द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप किसने तैयार किया था? देखिए पंचवर्षीय योजना के बारे में काफी प्रश्न पूछे जाते हैं। इन पचास प्रश्नों में अपने दो प्रश्न पंचवर्षीय योजना के आ गए। तो देखिए द्वितीय पंचवर्षीय योजना का प्रारूप अपने पीसी महालनोबिस ने तैयार किया था। पीसी महालनोबिस आ जाए या फिर प्रशांत चंद महालनोबिस आ जाए, एक ही बात है। ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सूर्य मंदिरों की वास्तु की विशेषता क्या रही है अपने? तो देखिए राजस्थान में जो सूर्य मंदिर हुए हैं, सूर्य मंदिर देखिए फेमस सूर्य मंदिर कहाँ का है अपने राजस्थान में? एक तो अपने ओशिया जोधपुर में है, एक अपने झालावाड़, झालावाड़ का जो झालारा पाटन है वहाँ स्थित है, रणपुर में है। तो देखिए इनकी वास्तु की विशेषता क्या रही है अपने? चक्र ध्वज इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर, ऑप्शन वन इसका करेक्ट आंसर है चक्र ध्वज। अगला प्रश्न है, बंगाल की खाड़ी में मिलते समय ब्रह्मपुत्र का नाम क्या हो जाता है? तो देखिए ब्रह्मपुत्र का नाम क्या हो जाता है? बंगाल की खाड़ी में मिलते समय मेघना हो जाता है। और देखिए ब्रह्मपुत्र नदी को अपने बांग्लादेश में जमुना के नाम से जाना जाता है, बांग्लादेश में अपने जमुना नदी के नाम से जाना जाता है इसको। अगला प्रश्न है, तबला वादन के क्षेत्र में पद्म विभूषण प्राप्त करने, देखिए तो इसमें क्वेश्चन में थोड़ा मिस्टेक है तो ये थोड़ा गलत क्वेश्चन है, तो इसको आप ध्यान रखें।
अगर तबला वादन के क्षेत्र में अगर पूछे पद्म विभूषण प्राप्त महानतम व्यक्ति कौन है तो जाकिर हुसैन, आप ध्यान नाम ध्यान रख सकते हैं, जाकिर हुसैन। तबला वादन में अपने पद्म विभूषण प्राप्त करता व्यक्ति कौन है अपने? जाकिर हुसैन का संबंध किससे है? अपने तबला वादन से, आप ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न है, मेथाल, बाल पहाड़ी या तिलैया बांध किस नदी पर बनाए गए हैं? तो देखिए मेथाल, बाल पहाड़ी आ जाए, तिलैया बांध आ जाए, ये सभी अपने किस नदी पर है? बाराकर नदी पर है। ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। बाराकर नदी पर अपने मेथाल बांध आ जाए, बाल पहाड़ी आ जाए, तिलैया बांध आ जाए, ये सभी। और देखिए अपने किस राज्य में ये अपने झारखंड में, झारखंड में ये स्थित है। तो ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन सैंतीस है, बिजोलिया आंदोलन में किस जाति के किसान सर्वाधिक संख्या में थे? तो क्या हो जाएगा इसका आंसर? तो देखिए बिजोलिया आंदोलन की अगर बात करें तो सर्वाधिक ये अपने धाकड़ जाति के जाति के किसान थे। और देखिए भारत का सबसे लंबी अवधि तक चलने वाला आंदोलन कौन सा है? अपने धाक बिजोलिया किसान आंदोलन है अपने धाकड़ जाति के किसानों द्वारा मुख्य रूप से चलाया गया था। तो ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, सुल्तानपुर पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? देखिए काफी एग्जाम में ये प्रश्न पूछा जा चुका है अब तक। तो देखिए सुल्तानपुर पक्षी विहार अपने हरियाणा में स्थित है, हरियाणा में स्थित है अपने सुल्तानपुर पक्षी विहार। अगला प्रश्न है, पंजाब के जालंधर जिले में, जालंधर जिले के किस गांव को नर्सरी ऑफ हॉकी प्लेयर्स कहा जाता है? तो देखिए नर्सरी ऑफ हॉकी प्लेयर्स अपने किसे कहा जाता है अपने, क्या जो इसका आंसर? संसारपुर को। ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। संसारपुर को अपने नर्सरी ऑफ हॉकी प्लेयर्स कहा जाता है और अपने जालंधर जिले में है पंजाब के। तो ऑप्शन तीन है इसका correct answer, nursery of hockey players Sansarpur. अगला प्रश्न है, वीर भारत सभा की स्थापना किसने की है? तो देखिए वीर भारत सभा की स्थापना अपने 1910 में किसने की है? 1910 में केसरी सिंह बारहठ ने की है। किसने की है? केसरी सिंह बारहठ ने। लेकिन इसके संस्थापक सदस्य भी और पूछे जाए तो अर्जुन लाल सेठी है, राव गोपाल सिंह खरवा है, विजय सिंह पथिक के, ये, ये सभी थे। तो उपयुक्त सभी हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और ये उपयुक्त सभी नहीं दे रखा होता और एक का चयन करना होता हमें, तो केसरी सिंह बारहठ हो जाता है इसके मेन सदस्य में। 1910 में वीर भारत सभा की स्थापना केसरी सिंह बारहठ ने की है। और वीर भारत समाज की स्थापना अगर पूछी जाए तो ये अपने विजय सिंह पथिक ने की है। ये दोनों बात आप ध्यान रखें। क्वेश्चन 41 है, मानव शरीर में विटामिन ए संचित रहता है कहाँ पर? तो देखिए विटामिन ए का संचय अपने यकृत में रहता है, विटामिन ए का संचय। तो ऑप्शन वन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन बयालीस है, स्पिन फेड किससे संबंधित है? क्या हो जाएगा इसका आंसर? फटाफट से कमेंट करके आप बताइए, बता दीजिए। स्पिन फेड ये अपने कपास से संबंधित है, कपास से संबंधित है अपने स्पिन फेड, ऑप्शन तीन। भाटी राजपूतों की राजधानी कौन सी थी? क्या हो जाएगा इसका आंसर? भाटी राजपूतों की राजधानी। क्वेश्चन 43, तो देखिए भाटी राजपूतों की अगर शुरुआती राजधानी पूछा जाए तो देखिए भटनेर, भटनेर हनुमानगढ़ में है जो भटनेर अपने भाटी राजपूतों की सबसे शुरुआती राज, राजधानी थी। उसके बाद अगर बात करें तो तन, तनोट, तनोट उसके बाद राजधानी थी, हाँ, राजधानी थी सेकंड। और तीसरी राजधानी कौन सी थी? थर्ड राजधानी लोद्रवा थी। और चौथी और अंतिम राजधानी कौन सी थी? अपने जैसलमेर थी, जैसलमेर। तो देखिए इसमें अपने इन चारों में लोद्रवा ऑप्शन में दे रखा है, तो लोद्रवा हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन तीन इसका सही आंसर है। अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष बनने वाला प्रथम भारतीय कौन है? तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का अध्यक्ष बनने वाला पहला भारतीय अपने कौन है? नगेंद्र सिंह, ऑप्शन तीन है इसका करेक्ट आंसर। देखिए मैं आपको सीधा आंसर बता रहा हूँ ताकि आपका टाइम ज़्यादा खराब नहीं हो। ऑप्शन हम पढ़ेंगे और फिजूल बातें करेंगे तो आपका भी ज़्यादा समय खराब होगा और कम समय में हम वीडियो कंप्लीट नहीं कर, कर सकेंगे। तो कम से कम समय में अधिक से अधिक क्वेश्चन कराने का प्रयास कर रहा हूँ आपको। तो देखिए नगेंद्र सिंह हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन 45 है, भारत स्टार्च केमिकल लिमिटेड की स्थापना यमुनानगर में कब आ, कब हुई थी? तो देखिए भारत स्टार्च केमिकल लिमिटेड की स्थापना यमुनानगर में अगर बात करें तो 1938 में हुई है, ऑप्शन तीन 1938 में। और देखिए यमुनानगर अपने का ये हरियाणा में स्थित है, ऑप्शन तीन हो जाएगा 1938 इसका करेक्ट आंसर। क्वेश्चन छियालीस है, शरीर से मूत्र स्राव की मात्रा बढ़ जाने को क्या कहा जाता है? तो देखिए शरीर से मूत्र स्राव की मात्रा बढ़ जाने को अपने मूत्र लता अथवा डायरूरोसिस कहा जाता है। तो ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, ऑप्शन दो इसका सही आंसर है, मूत्रलता अथवा डायरूरोसिस। जो व्यक्ति सांसद न हो क्या उसे मंत्री नियुक्त किया जा सकता है? तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, अगर देखिए अगर कोई चुनाव हुए, अभी मान लीजिए लोकसभा के चुनाव हुए और अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी अगर मान लीजिए चुनाव हार जाए तो क्या वो प्रधानमंत्री बन सकते हैं? बिल्कुल बन सकते हैं। छः महीनों तक वो प्रधानमंत्री रह सकते हैं और छः महीनों के भीतर भीतर वे लोकसभा या फिर राज्यसभा सदस्य बनकर उनको आना होगा, यानी कि संसद का सदस्य बनकर आना होगा छः महीनों के भीतर भीतर। तो हाँ पर उन्हें छः महीनों के भीतर संसद सदस्य बनना होगा, ऑप्शन तीन हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस शहर में जलियांवाला बाग सामूहिक हत्याकांड हुआ था? तो देखिए अमृतसर हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अमृतसर में अपने जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था। और जलियांवाला बाग हत्याकांड अपने कब हुआ था? ये डेट भी आप ध्यान रखें, तेरह अप्रैल तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस के दिन जलियांवाला बाग हत्याकांड होता है, तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस। अगला प्रश्न है, विमल साई के मंदिर का निर्माण किस महान शिल्पकार के निर्देशन में किया गया था? तो देखिए विमल साई के मंदिर का निर्माण अपने इसका शिल्पकार कौन था? कीर्तिधर, शिल्पी कीर्तिधर, ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर, शिल्पी कीर्तिधर। और देखिए इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है, मानव शरीर के किस अंग की हड्डी सबसे लंबी होती है? तो देखिए सबसे लंबी हड्डी किस अंग की होती है? अपने जांघ की होती है, ऑप्शन दो हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। और इस हड्डी को क्या कहते हैं अपने, क्या नाम है इसका? फीमर नाम है, फीमर इसका। और सबसे छोटी हड्डी अगर पूछ ले तो किसकी है अपने? कान की हड्डी सबसे छोटी होती है, स्टेपीज इसका नाम है। कान की हड्डी का नाम क्या है? स्टेपीज।
इसका नाम है। और जांघ की हड्डी का नाम क्या है? फीमर। ये सबसे लंबी हड्डी होती है। दोस्तों ये थे इस वीडियो के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न। आप ईमानदारी से कमेंट करके ज़रूर बताइए कि 50 में से आपको कितने क्वेश्चन आ रहे थे, तब जाके आपको आपकी तैयारी का आभास होगा और तब जाके कहीं इस वीडियो का आपको फ़ायदा मिलेगा। तो देखिए आप कमेंट करके बताइए कितने क्वेश्चन आपको करेक्ट आ रहे हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर कीजिए, चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।